Good afternoon friends, आज हम जो नोटिफिकेशन डिस्कस कर रहे हैं दोस्तों, ये मल्टी प्रोफाइल के लिए है, जिसमें कि Scientific Assistant, Accountant, HR, Stenography, Driver, Pump Operator, ये सब वेरियस प्रोफाइल हैं और इनका जो सिलेक्शन प्रोसेस है वो डिफरेंट डिफरेंट होगा ऑब्वियसली। जैसे Scientific Assistant जो है उनके लिए रिटन एग्जामिनेशन एंड इंटरव्यू होगा, अकाउंटेंट के लिए सेम, HR के लिए सेम, स्टेनोग्राफर के लिए जो है टाइपिंग टेस्ट, ड्राइवर के लिए ड्राइविंग टेस्ट एंड, uh, जो आपका फिजिकल इंडोर, इंडोर्समेंट टेस्ट होता है वो भी होगा। जैसे आपका रनिंग होगा, आपकी हाइट, ये सब चीज़ बहुत सारी चीज़ें हैं, वो स्टेप वाइज हम देखेंगे। पंप ऑपरेटर के लिए भी जो है फायरमैन का भी रिक्रूटमेंट है इसमें दोस्तों, अ, तो उसके लिए जो है अलग-अलग सिलेक्शन प्रोसेस है, हम देखेंगे इसका एग्जामिनेशन पैटर्न, सिलेबस भी देखेंगे। और इसमें एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया जैसे ट्वेल्थ पास कैंडिडेट भी हैं, बी बी कॉम होल्डर भी है, diploma holder, B S C and B tech, ये अप्लाई कर सकते हैं। सैलरी स्ट्रक्चर, अ, डिफरेंट डिफरेंट होगा डिफरेंट डिफरेंट प्रोफाइल के लिए, बट मैक्सिमम जो है आपकी सैलरी स्ट्रक्चर 44,900 रुपीज़ इन हैंड होगा जो Scientific Assistant है, राइट। और ये परमानेंट जॉब है और ये सेंट्रल गवर्नमेंट की जॉब है, जैसे कि आप देख सकते हैं Nuclear Power Corporation of India Limited बहुत ही अच्छी नवरत्ना कंपनी है। तो अगर आप एलिजिबल हैं तो डेफिनेटली अप्लाई कीजिए। अ, मैं डिस्कस करूंगा स्टेप्स वाइज। और दोस्तों वीडियो के लास्ट में तीन और नोटिफिकेशन, अ, मैं ऐड करने वाला हूं इस स्क्रीन पे, वीडियो क्लास में मिलेगा, जो कि आपका, अ, बीकॉम या any graduate holder like accountant से रिलेटेड हो गया, या फिर कोई अदर जो बीटेक वाले हो गए या आर्ट वाले हो गए या कॉमर्स वाले, तीनों उसमें अप्लाई कर सकते हैं। तो ऐसा एक नोटिफिकेशन होगा, एक नोटिफिकेशन सिर्फ अकाउंटेंट के लिए होगा और एक नोटिफिकेशन जो है स्टेनोग्राफर या फिर, अ, डिप्लोमा होल्डर के लिए होगा। तो तीन नोटिफिकेशन आपको वीडियो के लास्ट में मिलेंगे, तो वो भी देखिएगा। तो अभी चलते हैं इस नोटिफिकेशन में, देखते हैं कैसे अप्लाई करना है एंड लॉट्स ऑफ थिंग। अ, उससे पहले मैं रिक्वेस्ट करूंगा, अगर आप E education चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन बटन प्रेस कर दीजिए, ताकि आपको जो है गवर्नमेंट जॉब से रिलेटेड, चाहे वो सेंट्रल गवर्नमेंट का हो या फिर स्टेट गवर्नमेंट का हो जॉब, या फिर कोई पीएसयू या सेमी गवर्नमेंटल, अ, रिलेटेड, अ, जो भी नोटिफिकेशन निकले आपको मिलता रहे और आपको जो है पता लगे। Because job काफ़ी, अ, होते हैं बट आपको पता नहीं होता, आपको सिर्फ वही पता होती है जिसमें कि दस हज़ार या बीस हज़ार या लाखों में वैकेंसी निकलती है, रेलवे, एसएससी, इसी सब चीज़ें की पता होती है। और बहुत सारे अदर कंपनी में भी निकलते हैं गवर्नमेंटल सेक्टर में, लिमिटेड वैकेंसी होती है बट आपको पता नहीं होता और आप अप्लाई नहीं कर पाते हो, इसलिए आपको जो है मालूम नहीं होता। तो अगर आप अपडेट रहोगे, अ, ई education चैनल पर तो आपको एटलीस्ट दो नोटिफिकेशन एवरी डे, अ, मिलेगा गवर्नमेंट जॉब से रिलेटेड, तो आप अप्लाई कर पाओगे and definitely you will get a job, government job.
राइट। और बहुत सारी चीज़ें होती हैं E education चैनल पर, लाइक करंट अफेयर से रिलेटेड चीज़ें होती हैं, बायोग्राफी होती हैं, लॉट्स ऑफ अदर थिंग। तो चलिए देखते हैं दोस्तों, आज आपका संडे का ज़्यादा टाइम ले लिया। ये देखिए Nuclear Power Corporation of India Limited, right, Gorakhpur Haryana अणु विद्युत परियोजना, ये एक प्रोजेक्ट है हरियाणा में, वहाँ वैकेंसी निकली हुई है। स्टार्टिंग डेट जो है पाँच जनवरी से हो चुका है ऑनलाइन फॉर्म फिलिंग स्टार्ट, और ये पच्चीस जनवरी तक फॉर्म फिल आप कर सकते हो। इस प्रोजेक्ट में जो है सिक्स प्रोफाइल है। फर्स्ट प्रोफाइल जो है आपका scientific assistant, number of vacancy three है और तीनों जनरल के लिए है, जिसमें कि आप जैसे जो रिजर्वेशन में आते हैं कैंडिडेट वो भी अप्लाई कर सकते हैं and as a normal candidate, right. तो ऐसा नहीं है कि आप ये देखिएगा कि तीन ही वैकेंसी आप अप्लाई कर सकते हैं, राइट। और दूसरा देखिए Leading Fireman वन वैकेंसीज हैं, और Driver कम Pump Operator, मतलब मोस्टली जो है आपका पंप ऑपरेटर का वर्क होगा, बट एनी केस अगर रिक्वायरमेंट होता है तो आप ड्राइविंग का भी होगा आपका प्रोफाइल। तो तीन वैकेंसी है इसमें, ओबीसी के लिए एक है, रेस्ट ऑफ जनरल के लिए है। उसके बाद नेक्स्ट है असिस्टेंट ग्रेड एचआर में, एचआर डिपार्टमेंट में जो है एक असिस्टेंट का, जिसमें कि टाइपिंग के लिए रखा जाएगा, जो भी है डेटा एंट्री का। तो इस तरह का जॉब होगा, वन वैकेंसी है इसमें। उसके बाद assistant grade finance and account में इसमें वन वैकेंसी है। उसके बाद स्टेनोग्राफी ग्रेड वन, इसमें दो वैकेंसी है। Total number of vacancies and bifurcation मैंने बता दिया आपको। अब देखेंगे selection process and eligibility criteria. यहाँ पे देखिए जो Scientific Assistant है, सेफ्टी सुपरवाइज़र में रखा जाएगा इनको, और इसमें जो सैलरी स्ट्रक्चर है इन हैंड आपको मिलेगा चौवालीस हज़ार नौ सौ रुपया पर मंथ प्लस अलाउंसेस मिलेगा, और अलाउंसेस आपका जो है लेवल सेवन के अकॉर्डिंग मिलेगा, सेवन्थ ग्रेड पे जो है। उसके बाद जो है आपकी एज जो है वो थर्टी रखा गया है, प्लस वन ईयर का डिप्लोमा होना चाहिए इसमें सर्टिफिकेट इन इंडस्ट्रियल सेफ्टी में वन ईयर का। And number of experience, experience मैं बताऊंगा कितने ईयर का इसमें एक्सपीरियंस चाहिए या फिर कुछ मेंशन नहीं है, आ, वो मैं डिस्कस करूंगा फर्दर। उसके बाद Leading Fireman 18 से 32 एज रखा गया है। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया मैं बताऊंगा कि इसमें एजुकेशन क्वालिफिकेशन क्या है, बट सैलरी स्ट्रक्चर बाय पच्चीस हज़ार पाँच सौ रुपया पर मंथ प्लस अलाउंसेस आपको मिलेंगे। और drive driver cum pump operator same है एज, सैलरी स्ट्रक्चर इक्कीस हज़ार सात सौ रुपया पर मंथ। उसके बाद जो है असिस्टेंट ग्रेड जो एचआर में है और असिस्टेंट ग्रेड जो फाइनेंस और अकाउंट में है, स्टेनोग्राफर, तो इन तीनों की जो है एज 21 से 28 रखी गई है। सैलरी स्ट्रक्चर जो है पच्चीस हज़ार पाँच सौ रुपया पर मंथ आपकी जो है सैलरी होगी। अब जो लीडिंग मैन और ड्राइवर कम पंप ऑपरेटर है, इनका जो है आपका फिजिकल भी देखा जाएगा, तो हम फिजिकल डिस्कस करेंगे ताकि आप देख पाओ। ऐसा नहीं जब आप अप्लाई करो तो आप एलिजिबल ही ना हो, तो वो हम स्टेप्स वाइज देखेंगे कि हाइट क्या होगी एंड वेट क्या होगा एंड लॉट्स ऑफ थिंग। उसके बाद यहाँ पे एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया जहाँ हम डिस्कस कर रहे थे, ऑलरेडी हमने डिस्कस कर लिया था Scientific Assistant का। इसमें जो है वन ईयर का डिप्लोमा चाहिए इंडस्ट्रियल सेफ्टी में। उसके बाद जो है इसमें जो अनुभव का है फोर ईयर का इंडस्ट्रियल एक्सपीरियंस मांगा है, राइट। और Leading Fireman का जो है ट्वेल्थ पास जो है साइंस से, राइट। और इसमें जो है आपका केमिस्ट्री एक सब्जेक्ट होना चाहिए, मतलब अगर आप बायो से भी किए हैं तो डेफिनेटली आपका केमिस्ट्री हो गई, तो बायो और मैथ वाले दोनों अप्लाई कर सकते हैं, प्लस टू होल्डर। और एट ईयर का experience in the well established fire service organisation में, या ड्राइवर कम ऑपरेटर, राइट, ड्राइविंग में या फिर फायर सर्विस में एट ईयर का आपका एक्सपीरियंस होना चाहिए and driving licence four wheeler का, हैवी व्हीलर का होना चाहिए। अब जो है इसमें जो ड्राइवर कम पंप ऑपरेटर है प्लस टू चाहिए इसमें। उसके बाद जो है असिस्टेंट ग्रेड एचआर, इसमें bachelor degree in science, commerce, art, कोई भी ग्रेजुएट होल्डर जो है इसमें अप्लाई कर सकते हैं। और इसमें जो है आपका दिया हुआ है टाइपिंग स्पीड जो है आपका thirty word per minute typing speed होना चाहिए। उसके बाद असिस्टेंट ग्रेड जो फाइनेंस और अकाउंट में है, कोई भी ग्रेजुएट होल्डर जो 50 परसेंट मार्क्स से पास किए हों वो अप्लाई कर सकते हैं। और इसमें जो है आपका टाइपिंग स्पीड सेम रखा गया है, थर्टी वर्ड पर मिनट आपकी टाइपिंग स्पीड होनी चाहिए। उसके बाद जो है स्टेनोग्राफर, कोई भी बैचलर होल्डर जो है कैंडिडेट वो अप्लाई कर सकते हैं। इसमें जो है 80 वर्ड पर मिनट जो है इंग्लिश में स्टेनोग्राफी का होना चाहिए और पीसी पे 40 word per minute in English में टाइपिंग स्पीड होना चाहिए कंप्यूटर पे। उसके बाद जो है शारीरिक मापदंड जो फिजिकल स्टैंडर्ड है Leading Fireman का और ड्राइवर कम पंप ऑपरेटर का, जिसमें हाइट रखा गया है 165 सेंटीमीटर, वेट है 50 केजी, चेस्ट है 81 सेंटीमीटर और जो आपको फुलाने के बाद जो है वो 86 होना चाहिए, 5 सेंटीमीटर बढ़ना चाहिए, सिक्स बाय सिक्स का जो है विजिबिलिटी होना चाहिए, आई विजिबिलिटी, राइट।
एज तो ऑलरेडी हम डिस्कस कर चुके हैं, जिसमें एस सी एस टी वाले को फाइव ईयर एक्स्ट्रा मिलेगा, ओबीसी को थ्री ईयर एक्स्ट्रा मिलेगा, राइट। हमने रेस्ट ऑफ थिंग्स जो है चयन प्रक्रिया में जैसे कि मैंने बताया था, साइंटिफिक असिस्टेंट कंप्यूटर एग्जामिनेशन होगा, सीबीटी टेस्ट होगा एंड इंटरव्यू होगा। उसके बाद जो है आपका leading fireman and driver cum pump operator, इसमें जो है फिजिकल टेस्ट होगा, उसके बाद ड्राइविंग टेस्ट होगा एंड कंप्यूटर टेस्ट होगा, है ना। पहले फिजिकल टेस्ट हो जाएगा, फिर फिजिकल असेसमेंट टेस्ट मतलब ड्राइविंग टेस्ट लिया जाएगा आपका। उसके बाद आपका फिजिकल स्टैंडर्ड देखा जाएगा, जो मैंने बताया आपकी height and all this thing, right. उसके बाद जो है आपका ड्राइविंग टेस्ट होगा, उसके बाद कंप्यूटर टेस्ट होगा और फिजिकल असेसमेंट टेस्ट में आपका जो है रनिंग वनिंग ये सब भी आपका देखा जाएगा। बहुत सारी चीज़ें होती हैं, रोप क्लाइंबिंग होता है ये सब, उसके बाद रनिंग हो गया, हाई जंप हो गया, राइट, ये सब चीज़ें आएंगी उसमें। उसके बाद जो है असिस्टेंट ग्रेड एचआर और असिस्टेंट ग्रेड फाइनेंस अकाउंट और स्टेनोग्राफर, इसके लिए जो है कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा एंड then फिर जाके आपका जो है प्रैक्टिकल टेस्ट होगा, राइट, टाइपिंग स्पीड वाला, राइट। तो ये है सिलेक्शन प्रोसेस। अब देखेंगे सिलेबस। और दोस्तों इसमें कोई भी निगेटिव मार्किंग नहीं है। जैसे Scientific Assistant का दो पार्ट होगा, पहले में जो है आपका जो है English general knowledge and quantitative aptitude होगा, साठ जो क्वेश्चंस होंगे इसमें बीस बीस नंबर के तीन क्वेश्चन तीन पार्ट में होगा, English general knowledge and quant, right. और दूसरे पार्ट साठ नंबर में टेक्निकल क्वेश्चन पूछे जाएंगे, तो एक सौ बीस क्वेश्चन हो गए टोटल, और every question will carry three marks. तो जो है आपका एक जो पार्ट होगा साठ नंबर का, साठ क्वेश्चन का, वो एक सौ अस्सी नंबर का होगा और कोई भी निगेटिव मार्किंग इसमें नहीं है। दूसरा सेम केस होगा आपका टेक्निकल का, हर एक जो है क्वेश्चन वो तीन तीन मार्क्स का होगा, कोई निगेटिव मार्किंग नहीं है, जो एडवांटेज है। ऐसा नहीं कि निगेटिव मार्किंग नहीं है तो आँख कान मूंद के आप उसमें टिक मार दिया, ऐसा नहीं कीजिएगा, केयरफुली कीजिएगा, क्योंकि इसमें एडवांटेज है कि निगेटिव मार्किंग नहीं है तो आपका सिलेक्शन होने की संभावना ज़्यादा होगी। उसके बाद आप देखिए इसमें जो फिजिकल टेस्ट इसमें रखा गया है, जो लीड फायरमैन एंड आपका driver and cum pump operator के लिए है, तो जिसमें सौ मीटर का दौड़ आपको कवर करना पड़ेगा। उसके बाद जो है आपको पंद्रह मीटर के हौज को चार बार बिछाने के लिए तीन मिनट मिलेगा, तो तीन से चार मिनट में आठ नंबर मिलेगा, तीन मिनट तक कर देते हैं दस नंबर मिलेगा। यहाँ पे क्लियरली मेंशन आप देख सकते हैं, तीन मिनट में किया दस नंबर, यहाँ पे दिया है, है ना, तीन मिनट, चार मिनट, पाँच मिनट, यहाँ पूरा क्लियरली है। एज वाइज चालीस का एज का है तो तीन मिनट में करेंगे तो दस नंबर मिलेगा, तीन से चार मिनट करेंगे तो आठ नंबर मिलेगा, चार से पाँच मिनट में करेंगे तो छः नंबर, पाँच मिनट से ज़्यादा में करेंगे तो कोई नंबर नहीं मिलेगा आपको। उसके बाद एज चालीस से पैंतालीस वाले जो एज हैं, because इसमें जो है एस सी एस टी वाले जो कैंडिडेट आएंगे उनके लिए यहाँ पे क्लियरली मेंशन है। तो अगर चार मिनट में करते हैं तो दस नंबर, इसी तरह यहाँ पे चालीस से पैंतालीस एज का दिया गया है। उसके बाद आपको सीढ़ियों पे चढ़ने के लिए भी यहाँ पे दिया गया है कि सीढ़ियों पे आप कितना चढ़ पाएंगे। तो ये सब थोड़ा सा इजी पार्ट है। और जो मेन है आपका जो है फिजिकल स्टैंडर्ड, जो 165 सेंटीमीटर हाइट है एंड ऑल दिस, तो वो कवर करना। ये आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, राइट। तो इसमें पूरा क्लियरली मेंशन है। वन पॉइंट सिक्स किलोमीटर दौड़ने में अगर बंदा चालीस का है तो दस मिनट में अगर दौड़ लेता है तो पूरे दस नंबर मिलेंगे। तो उसी तरह वर्टिकल पाइप क्लाइंबिंग है ना, पाइप अगर आग लगी है तो पाइप से चढ़ना है, तो अगर आप तीन मीटर की पाइप को दस मिनट में चढ़ लेते हैं, ये पूरा तीन जो है आपका थ्री मीटर अगर आप चढ़ लेते हैं तो दस नंबर मिलेगा। Two point five to three metre चढ़ते हैं तो आठ मार्क्स मिलेगा। इस तरह का यहाँ पे मेंशन है। ये चालीस, चालीस से पैंतालीस वाले के लिए ये नहीं होगा। तो ये है सेकंड और थर्ड के लिए जो लीडमैन और ड्राइवर के लिए है। उसके बाद जो है प्रीलिम्स का जो सिलेबस होगा, गणित होगा बीस नंबर का, साइंस होगा आपका, इसमें जो है सेकंड जो पेपर होगा फिजिकल टेस्ट के बाद जो सेकंड पेपर होगा उसमें गणित पूछा जाएगा बीस नंबर का, साइंस पूछा जाएगा बीस नंबर का और जनरल अवेयरनेस दस नंबर का। तो पचास नंबर का टेस्ट होगा आपका। और leading, leading fireman and driver cum pump operator, operator का ये रिटन टेस्ट होगा। इसमें भी कोई निगेटिव मार्किंग नहीं है और इसमें एक एक नंबर का ही को जो है आपका क्वेश्चन होगा, राइट। उसके बाद जो है आपका एडवांस टेस्ट में जो है आपका ये पूछा जाएगा पचास नंबर का, तो ये हो गया, मैंने बता दिया आपको। उसके बाद आपका टेस्ट लिया जाएगा, प्रैक्टिकल टेस्ट है ना, ये वही है जो आपका कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट के लिए है, राइट। उसके बाद जो है आपका इसमें एग्जामिनेशन फ़ी का नहीं है, आपको कोई भी एग्जामिनेशन फ़ी पे नहीं करना है इसमें दोस्तों। सो आप अप्लाई कीजिए। अगर कोई डाउट है तो मैंने मोस्टली बता दिया सारा चीज़ें इसमें जो भी है। So all the best for your selection process. अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर कीजिए और शेयर कीजिए दोस्तों के साथ, और E education चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। अभी जो स्क्रीन पे तीन नोटिफिकेशन दिख रहा है जो मैंने स्टडी में बताया था, इसको ज़रूर देखें और इसको भी अप्लाई करें इसमें भी, ताकि आपके पास टोटल चार ऑप्शन हो और एटलीस्ट एक में आपका सिलेक्शन हो जाए। So all the best and don't forget to subscribe this channel. Thank you.